एवरीवन, तो आज हम बात करने वाले हैं कि जब हम मार्केट के अंदर ट्रेड करते हैं तो वहाँ पे लॉस हो जाता है। लॉस ऐसा नहीं कि केवल आपका ही होता है या फिर मेरा ही होता है, जो भी मार्केट के अंदर ट्रेड करते हैं उनका सभी का होता है। लेकिन कुछ ऐसे ट्रेडर होते हैं जो बहुत बड़ा लॉस ले लेते हैं और जब बहुत बड़ा लॉस ले लेते हैं तो एक क्वेश्चन माइंड के अंदर आता है कि हमें trading को कंटिन्यू करना चाहिए या फिर छोड़कर दूसरे बिजनेस के ऊपर ध्यान देना चाहिए। अब देखिए, trading दूसरे बिजनेस की तरह बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि क्या होता है, अगर आपने दूसरे बिजनेस का मान लेते कोई मैन्युफैक्चर यूनिट आपने लगाया तो वहाँ पे जब भी आप उसमें कैपिटल लगाओगे तो आपको कुछ मशीनें मिल जाएंगी, कुछ आपने अलग तरह का लगाया तो वहाँ पे आपका प्रोडक्ट होगा, उसमें आपका मार्जिन निकल कर आपका profit market के अंदर बनेगा। और वहाँ पे जब लॉस चल रहा होगा तब भी आपको कुछ ना कुछ फिजिकल नजर आएगा कि मेरे पास ये प्रोडक्ट है, अगर उसको मैं बाद में भी कहीं ना कहीं सप्लाई करूँगा तो मेरा कुछ ना कुछ ज़रूर बनेगा, नेट में तो लॉस नहीं होगा, ऐसा आपको नजर आएगा। लेकिन जब मार्केट के अंदर हम अपना कैपिटल लगाते हैं और वहाँ पे जब हमें लॉस नजर आता है तब क्या होता है, कैपिटल कम होना शुरू हो जाता है और फिजिकल हमें कुछ नजर नहीं आता। तो वहाँ पे क्या होता है, इंसान का माइंडसेट ज़्यादा खराब होता है कि मुझे कुछ मिल ही नहीं रहा और मेरा पैसा भी मार्केट के अंदर जा रहा है। अब देखिए, यहाँ पे हमें समझना होगा, जब हम दूसरा कोई यूनिट शुरू करेंगे तो वहाँ पे जो इनिशियल आप जो कैपिटल लगाओगे उसमें क्या आपको कुछ नहीं मिलता, आपको प्रोडक्ट जरूर मिलेंगे, लेकिन वो सप्लाई तब तक नहीं कर पाए जब तक आप उसको प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं करोगे, कुछ उनसे प्रोडक्ट नहीं बनाओगे। आपने कोई मशीन वगैरह लगा ली, लेकिन जब तक उससे आप प्रोडक्ट नहीं बनाओगे तब तक आपको कुछ नहीं बनेगा। वैसे ही trading के अंदर होता है, जब तक आप trading में अपना कोई सेटअप नहीं बनाओगे, अपना कोई मशीन नहीं बनाओगे, तब तक आपका क्या नहीं होगा, प्रोडक्ट नहीं बनेगा। और जब तक प्रोडक्ट नहीं बनेगा तब तक आप मार्जिन कैसे बनाओगे। तो यहाँ पे प्रोडक्ट बनाना आपके लिए जरूरी है। तो मार्केट में मस्ट है कि मार्केट में आप कोई सेटअप बनाओ, चाहे कैसा भी हो, छोटा हो बड़ा हो। आपने कोई बड़ा मशीन लगा रखा है तो बड़ा पैसा बनाएगा, छोटा मशीन लगा रखा है तो छोटा पैसा बनाएगा, पैसा जरूर बनेगा। थोड़ा कंपटीशन हाई रहता है, अगर आप कम कैपिटल के साथ काम कर रहे हो तो कंपटीशन आपका हाई रहता है और मार्केट में कंपटीशन वैसे भी हाई है। आपको लग रहा है सर यहाँ पे तो बहुत कम लोग आते हैं, बहुत कम लोग ट्रेड करते हैं, लेकिन जो ट्रेड करते हैं उसके साथ आप वन टू वन आप काम कर रहे हो। अगर किसी का लॉस है, किसी का profit है, तो ऐसा बन रहा है। वहाँ पे क्या होता है, आपका भी प्रोडक्ट बिक गया, दूसरे का भी बिक गया, तो ऐसे में काम चलता रहता है। किसी का कम में चला गया, किसी में ज़्यादा में चला गया, तो वहाँ पे मार्जिन निकलता रहता है। और वहाँ पे क्या होता है, लॉस भी होता है तो ऐसा लग रहा है कि चलो इसको कहीं ना कहीं सप्लाई हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता। या तो यहाँ पे क्या होगा, कैपिटल कम होना शुरू हो जाएगा। लेकिन उस कैपिटल को आपको ये समझना हो, जब शुरुआत में आप काम करोगे तो इनिशियली जो कैपिटल दूसरी जगह पे लगता है वही trading में आपका लॉस हो रहा है, उसको एडजस्ट भी किया जा सकता है, ये बात तो आपको पता भी होगी। तो कहीं ना कहीं क्या होता है, हमें दूसरे बिजनेस की तरह नहीं देखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो आपका रिटर्न आएगा वो भी काफ़ी ज़्यादा हाई होगा। अगर वहाँ पे आप 2-3% अगर आप अपने कैपिटल में बना रहे हो, यहाँ पे 10 से 15% आराम से बनाया जा सकता है। ऑप्शन सेलिंग के अंदर, बाइंग के अंदर, फ्यूचर के अंदर आराम से ऐसा काम किया जा सकता है। लेकिन क्या होगा, थोड़ा सा दिल खोलकर यहाँ पे काम करना पड़ता है और कैपिटल ठीक ठाक लगाना पड़ता है और सोच समझ कर काम करना पड़ता है। तब देखिए, अगर मैं देख अगर हम यहाँ पे इस वीक में देखें तो काफ़ी बुरा हाल मेरा मार्केट ने किया। इतना बुरा तो शायद किसी भी करता भी नहीं, लेकिन मार्केट काफ़ी बार ऐसे मोमेंटम कर देता है जो हमारी समझ के बाहर होते हैं। अब हम अगर हम पूरे वीक का उठा के देखें, मैंने ज़्यादा कुछ नहीं किया, आपको लगेगा सर आपने तो ये किया होगा वो किया होगा, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए मार्केट में मैं आपको दिखाता हूँ, ये अपना मंडे है।
यहाँ पे हमने क्या किया था, सेल, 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 यहाँ पे हमने क्या किया था, सेल। तो पूरे वीक हमने सेलिंग का ट्रेड बनाया, यानी कि पुट मार्केट के अंदर लिया। उसके बाद देखिए मार्केट के अंदर हमारा बना क्या, यहाँ पे हमारा लॉस हुआ, यहाँ पे हमारा profit बना, यहाँ पे हमारा लॉस हुआ, यहाँ पे हमारा profit बना, यहाँ पे हमारा profit बना। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, एक लॉस और दो लॉस, दो लॉस हो गए और दो मार्केट के अंदर profit हो गए। वन बाई वन ऑलमोस्ट मेरा रिस्क रिवार्ड रहता है, यहाँ पे तो कम ज़्यादा हुआ था, लेकिन most of the time one by one रहता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, दो तो डाइल्यूट हो गए, उसमें कुछ हमें मिला नहीं, लास्ट में जो हमारा बचा यही अपना बचा, तो नेट में क्या हुआ, हमारा profit बना। लेकिन ये जो profit बना, आप दूसरे बिजनेस में इतना ही अगर कैपिटल लगाओगे तो ये कहीं ज़्यादा उससे, और मेरे लिए कुछ ज़्यादा मुश्किल भी नहीं रहा कि मुझे सेलिंग ही करना था, सेलिंग करना था, मार्केट के अंदर profit बना। अब आप ऐसे मत सोच लेना कि मैं केवल सेलिंग करके मार्केट के अंदर पैसा बनाता हूँ। अगर आप पीछे जाओ तो आपको नजर आएगा, मैंने यहाँ पे मार्केट के अंदर बाय किया था, profit बना, यहाँ पे बाय किया था, profit तो नहीं बना, थोड़ा कम ही profit बना, लगभग जल्दी कट गया था, अदरवाइज मोमेंटम तो आया था, बाय तो मैंने किया रखा था, लेकिन वो टाइम हो चुका था इसलिए मैं जल्दी निकल गया, तो वहाँ पे कुछ ज़्यादा पैसा में भी बन नहीं पाया क्योंकि साइडवेज था मार्केट, इसलिए मैं जल्दी निकल गया, अदरवाइज यहाँ पे profit मेरा बन जाता। यहाँ पे भी देखिए मैंने ये मंडे वाले दिन एग्जिट ले लिया था, अगर नहीं लिया था तो मे बी यहाँ पर भी मेरा profit बन जाता, लेकिन वो एक अलग कहानी होती है, क्योंकि जब तक आप डिसिप्लिन से नहीं चलोगे ना तो trading एक ऐसी चीज़ है कि पैसा आता भी स्पीड से है और जाता उससे भी ज़्यादा स्पीड से है। जब आएगा ना तो उससे भी ज़्यादा स्पीड से आएगा, लेकिन जब जाता ना तो ऐसा लगता है जो आपका कैपिटल होगा ना वो टू एक्स से कम होना शुरू हो जाएगा। लेकिन जिस दिन आप profit बनाना शुरू करो वो टेन एक्स ट्वेंटी एक्स ऐसे आता है। आप कभी भी देख लेना, profit आपका आएगा ना जिस दिन बनना शुरू होगा उस दिन बहुत बड़ा profit बनता है। लेकिन क्या होता है वो profit के चक्कर में ना अभी के लिए वेट नहीं कर सकते आपकी, अभी मैं कल ही ऐसा कर लूँगा कि कल ही ये मोमेंटम कैप्चर कर लूँगा, ये मोमेंटम का, ऐसा हो ही नहीं सकता। आप है ना कभी नहीं देख लेना, उठा के देख लेना, आपकी पोजीशन कभी भी ऐसा नहीं होगा कि हाई पे कट जाए, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि लो पे कट जाए, ऐसा होता ही नहीं। मोस्ट ऑफ the time एक दो बार देखिए गलती से ऐसा हो गया तो या बाई चांस ऐसा हो गया तो मैं कह नहीं सकता, otherwise most of the time क्या होता है, हाई पे पोजीशन नहीं करता, लो पे पोजीशन नहीं करता, इस बात का मुझे पता है। तो कहीं ना कहीं हमें फाइंड आउट भी नहीं करना चाहिए कि मेरा ये हाई बनेगा, मेरा ये लो बनेगा। देखिए मार्केट ने यहाँ पे क्या ले रखा था, जैसे यहाँ पे हमने रेजिस्टेंस लगा रखा था, हमने यहाँ पे क्या कर रखा था, सेल कर रखा था। सेल क्यों कर रखा था, क्योंकि मार्केट में एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं थे। क्यों नहीं थे, क्योंकि आप ये यहाँ पे चार्ट उठा के देख लीजिए, आपको यहाँ पे कोई भी चार्ट नजर नहीं आएगा इस एक्सपायरी का, ठीक है। तो इसका क्या सिंपल सा मतलब हुआ कि इस प्राइस रेंज के ऊपर किसी ने सेल नहीं किया, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है, यहाँ पे डायरेक्ट एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे मैं बायर मार्केट के अंदर मिल ही जाए क्योंकि यहाँ पे बायर बैठे हैं, गैप के कारण अगर किसी ने सेल वगैरह कर रखा तो उसको तो मार्केट ने ऑलरेडी ट्रैप कर चुका है। तो मार्केट ने देखिए जब एग्जैक्टली रेजिस्टेंस लिया तो बहुत अच्छा profit नजर आ रहा था। तब भी मैंने आपको बोला था कि मार्केट के अंदर बहुत बड़ा सेलिंग आ सकता है और मार्केट के अंदर आया, लेकिन क्या मैंने उसको कैप्चर किया? नहीं किया, क्योंकि अगर मैं ऐसा सोचकर बैठा रहूंगा तो मैं भी ये वाला मोमेंटम कैप्चर मैं कर लूँगा, लेकिन काफ़ी बार क्या होगा, मार्केट ऐसे जाकर इतना ही ऊपर चला जाता है तो उसकी कोई गारंटी नहीं होती। तो उस गारंटी के चक्कर में मैं कभी भी ट्रैप नहीं होता। मुझे पता है कि मेरा एग्जिट कहाँ पे होगा। अगर मेरा यहाँ पे लॉस हुआ है, थोड़ा सा कम ही हुआ था, जब नीचे आ रहा था तब दोबारा से ऊपर जा रहा था, लगभग थोड़ा ही लॉस हुआ था, तो उस लॉस का भी मेरा कवर अप हो रहा था और मेरा आज का profit भी बन रहा था। तो अगर मेरे दोनों काम एक साथ हो रहे तो मैं क्यों वेट करूँ मार्केट के अंदर। अगर लालच को आप समझोगे ना तो नहीं तो ये बिजनेस है नहीं। अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हो, मान लेते हैं आपने कोई मैन्युफैक्चर यूनिट लगा रखा है, और मेरे साथ ऐसा काफ़ी बार होता है कि अगर सामने वाला आपको काफ़ी ज़्यादा हायर प्राइस दे रहा है, मतलब आपको लगे कि ये ये प्रोडक्ट तो इतने में जाना चाहिए था, लेकिन ये डील ऐसी हो रही है जहाँ पे आपको लगभग 1.5 या 2x आपको profit ज़्यादा बन रहा है, तो कहीं ना कहीं आपका वहाँ पे कैपिटल डूबने के ज़्यादा खतरे रहते हैं। या तो आपका पैसा आएगा नहीं, या कोई कुछ कुछ और प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ऐसा ही मार्केट के अंदर होता है। अगर आपका पैसा बन रहा है तो हो सकता है मार्केट आज के लिए आपका profit बना नहीं दे, लेकिन आगे दोबारा से आप डील करोगे ना तो वहां पे आपके लिए प्रॉब्लम हो जाए। जैसे आप डीलिंग करोगे ना, ऐसा नहीं कि सामने वाला पर्सन अचानक से आपका पैसा खा के निकल जाए, वो फिर पहले आपको करेगा कि ठीक है आप टू एक्स मेरा profit लो, फिर से आपको करेगा, फिर से आपको करेगा, लेकिन एक बार वो ऐसा आपको निकालेगा, आपका आपके साथ फोल्ड करेगा कि जो आपने profit उससे बनाया था उसे डबल ट्रिपल वो लेके निकल जाएगा, आपका पैसा बनेगा ही नहीं वहां से, तो आपका नेट में लॉस नजर आएगा। तो वो जो डील होते हैं ना उसको हमें समझना होता है कि कौन सी डील किस दिन होने वाली है। तो हमें ये नहीं पता होता कि मार्केट में आज ऐसा मोमेंटम आने वाला है या फिर कल ऐसा मोमेंटम आने वाला है, लेकिन जब हमें मोमेंटम मिल गया तो हमें मार्केट से कोई लेना देना नहीं, नेट में अपना profit मार्केट के अंदर बनाओ। अदरवाइज देखिए मार्केट के अंदर जब मैं ट्रेड कर रहा था वेट कर सकता था, लेकिन मार्केट ने क्या कर रखा था, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मुझे परेशान कर रखा था। तो कहीं ना कहीं मुझे पता था कि ज़्यादा यहाँ पर रिस्क लेना ठीक नहीं है, लॉस कवर हो रहा है, वीक अच्छा चला जाएगा। अगर आज का अच्छा profit देखकर मुझे लग रहा था कि ये लॉस कवर हो रहा है, एक लॉस बचेगा, कहीं ना कहीं कल का कल देख लेंगे, अदरवाइज यहाँ पे अपना सही बन रहा है तो निकल जाना चाहिए। तो ऐसा लग रहा होगा आपको सर, आपको पता भी होता है मोमेंटम में बैठे नहीं रहते, तो ऐसा नहीं होता। मोमेंटम देखकर भी देखिए भागना पड़ता है, क्योंकि जो डील मिल रही है वो अच्छी है। अगर आगे आपको ज़्यादा ही profit लग रहा है कि बन सकता है तो काफ़ी बार मार्केट क्या करेगा, आप बैठे रहोगे और मार्केट रिकवर करेगा, फिर और एवरेज करो फिर मार्केट और रिकवर करेगा। तो ऐसा बहुत बार करता है, एक बार नहीं होता, आप बार बार देख लेना। आपने एक दिन बना भी लिया ना तो आगे कभी ना कभी आप अगर ऐसे बैठे रहे तो ट्रैप भी कर लिया। एक दिन गलती से आप बैठ गए तो ऐसा मैं भी करता हूँ, काफ़ी बार 3 लाख 4 लाख रुपए मार्केट के अंदर profit बनता है अपना, तो ऐसी कोई बात नहीं होती कि profit नहीं बनता। लेकिन हमें समझना होता है कि अगर बन रहा है तब तो ठीक है, एक अपना profit अगर ऐसा आ चुका है कि अगर सामने वाला पैसा ना भी दे तब भी अपना काम चलता रहे तब तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन लग रहा है कि इतना profit उनसे बना नहीं है, फिर वो अपना पहले से अपना प्रोडक्ट ले रहा है, तो कहीं ना कहीं हमें समझना होगा मार्केट में प्रॉब्लम हो सकती है। तो कहीं ना कहीं वीक में मेरे पास क्या था, मार्केट का इतना ज़्यादा पैसा था नहीं, तो कहीं ना कहीं मुझे समझना होता है कि ये जो मेरा profit बन रहा है इसको मुझे कैप्चर करना चाहिए।
अब देखिए ऐसा नहीं कि सेल ही सेल करके पैसा बनाते हैं, आपको मैंने बताया कि बाय भी किया है, बाय भी किया, काफ़ी ट्रेडर को लगे सर आप तो सेल ही कर रहे हो, आप कुछ कर ही नहीं रहे। ऐसा नहीं है, सेल भी कर रहा हूँ, एंट्री को देख रहा हूँ, एग्जिट को भी देख रहा हूँ, डिसिप्लिन को मेंटेन कर रहा हूँ, क्वांटिटी को मेंटेन कर रहा हूँ, ये काम मैं ही कर रहा हूँ, दूसरा थोड़ी कर रहा है, ठीक है। तो ये काम करते हैं तभी मार्केट के अंदर कुछ ना कुछ बन पाता है, अदरवाइज तो मार्केट के अंदर देखिए दो चार दो लॉस हुए, एक दो अगर एक्स्ट्रा ले लिए या ओवर लिमिट से चला गया तो फिर मार्केट के अंदर कुछ नहीं बनता। अब थोड़ा ये भी समझ लेते हैं कि मार्केट के अंदर हम काम कैसे कैसे करते हैं। अब देखिए यहाँ पे ऐसा नहीं कि सेल करना ज़रूरी था, मार्केट के अंदर बाय क्यों नहीं कर सकते थे, तो हमें आपको देखना होगा कि ये रिट्रेसमेंट आप देखोगे, मैंने आपको अच्छे से समझाया था ये तो ठीक है, मुझे ध्यान है आपको अच्छे से समझाया था, ये पॉइंट सिक्स वन परसेंट का रिट्रेसमेंट था, तो यहाँ कहीं से मार्केट ऊपर नहीं जा सकता, इसलिए मार्केट के अंदर सेल किया था। हालांकि ये सब कुछ अच्छे होने के बावजूद भी लॉस हो जाता है। तो ऐसा नहीं कि आपने कोई प्रोडक्ट बनाया और आपका प्रोडक्ट बनते आपका चलेगा, कुछ ऐसे प्रोडक्ट आपको मिलेंगे यानी कि आपके सेटअप डेली बनते हैं, यहाँ पे भी आपके प्रोडक्ट बनेंगे, यहाँ पे भी आपके प्रोडक्ट बनेंगे, लेकिन कुछ ऐसे प्रोडक्ट होंगे जो खराब हो जाएंगे, तो उनका आपको टेस्टिंग करना हो कहाँ पे दिक्कत हुआ। तो यहाँ पे मैं समझना होता है कि कहाँ पे दिक्कत हुआ, हमने थोड़ा जल्दी एंट्री ले लिया, क्लोजिंग प्राइस का एग्जैक्टली रेजिस्टेंस ले रहा था, तो ऐसी कुछ बातों का आप ध्यान रख सकते हो, तो ऐसा करोगे। अब देखिए यहाँ पे देखिए हमने क्या किया था, सेल किया था, क्योंकि कहीं ना कहीं अच्छा मोमेंटम था मार्केट के अंदर, अपर साइड एसएल नहीं थे, क्योंकि जो भी रिट्रेसमेंट हो चुका था ये पॉइंट सेवन एट परसेंट के आसपास हो चुका था, तो यहाँ पे एसएल तो बिल्कुल नहीं मिलने वाले थे। यहाँ पे मार्केट के अंदर सेलिंग भी अच्छा हुआ था, मार्केट के अंदर बायर वगैरह भी हमें बैठे नजर आए थे, मार्केट के अंदर गैप भी था, हमने मार्केट के अंदर सेल किया, अच्छा profit बना। उसके अगले दिन हमने क्या गलती किया, वैसे ही हम सेलिंग करके बैठ गए कि मार्केट के अंदर रिट्रेसमेंट वगैरह अच्छे हो चुके हैं, अब मार्केट में एसएल नहीं है, चलो सेल करते हैं। लेकिन छोटा सा ये प्रॉब्लम यहाँ पे हो गया कि चार्ट रिपीट हो रहा था। चार्ट कैसे रिपीट हो रहा था, अगर आप ध्यान से देखोगे मार्केट कंटिन्यू ऐसे गिर रहा था, ऐसे गिर रहा था, यहाँ से भी यहाँ से भी कंटिन्यू ऐसे ही चल रहा है मार्केट। लेकिन यहाँ पे यहाँ पे क्या हो रहा था कि मार्केट के अंदर दोबारा से चार्ट का रिपीट हो रहा था, यहाँ पे भी कंटिन्यू सेलिंग चला, यहाँ पे भी कंटिन्यू सेलिंग चला। हमने क्या सेलिंग सेलिंग करते मार्केट ने घूमना शुरू कर दिया। हालांकि ये उम्मीद यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा था कि मार्केट गिर सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पे क्वांटिटी वगैरह भी ऐड कर रखा था, लेकिन फिर से ऊपर जाने लगा तो फिर मुझे थोड़ा सा लॉस बुकिंग करके भागना पड़ा मार्केट के अंदर, कि फिर लग रहा है कि बात बनेगी नहीं और टाइम भी काफ़ी ज़्यादा हो चुका था। मुझे लगा कि ज़्यादा लॉस बुकिंग करने से अच्छा ये छोटा लॉस बुकिंग करके मैं भाग जाऊँ, और प्रीमियम बार बार कम हो रही थी तो मैं एग्जिट ले लिया, अदरवाइज अगर नहीं लेता तो मुझे कंप्लीट लॉस लेके निकलना पड़ता। तो ये अपनी समझ होती है कि आपको कैसे काम करना है या नहीं करना। तो यहाँ पे हमें थोड़ा बहुत लॉस हुआ, जो हमने फिफ्टी टू थाउजेंड समथिंग ऐसा कुछ था, तो इतना हमने लॉस बुकिंग किया। लेकिन अगले दिन मार्केट के अंदर क्या हो गया, सब कुछ हमने कवर अप कर लिया। तो यहाँ पे हमने क्या गलती किया था कि यहाँ पे सेलिंग देकर सेलिंग कर लिया था और डायरेक्ट एसएल नहीं थे, यहाँ पे भी एसएल नहीं थे, लेकिन चार्ट यहाँ पे मार्केट रिपीट करा था। जैसे ही चार्ट का लगा कि रिपीट करा है तो हमने ध्यान नहीं दिया और मार्केट ऊपर चला गया और ऊपर निकलते हमें लॉस बुकिंग मार्केट के अंदर करना पड़ा। लेकिन यहाँ पे हमने काफ़ी ध्यान से देखा कि मार्केट रेजिस्टेंस ले रहा है, यहाँ पे भी डायरेक्ट एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं है और यहाँ पे मार्केट के अंदर सेलिंग हुआ और दोबारा से ऊपर गया और यहाँ पे भी मार्केट कुछ ना कुछ ऐसा ही करा है। तो अगर चार्ट रिपीट नहीं करना चाहते तो मार्केट को यहाँ से गिरना होगा। और ये भी बोला था कि मार्केट को रेजिस्टेंस क्रॉस नहीं करना चाहिए और हमने मार्केट के अंदर जैसे अच्छा रेजिस्टेंस लिया, उसके बाद अच्छा मोमेंटम आने के बाद अपना profit market के अंदर बना लिया, तो बहुत अच्छा profit market के अंदर बना। तो देखिए जब हम सही होते हैं तो देखिए एग्जैक्टली एक पॉइंट भी ऊपर नहीं, एक पॉइंट भी नीचे नहीं। मैं आपको बार बार बताता हूँ कि जो सपोर्ट रेजिस्टेंस होंगे वो एग्जैक्टली काम करे। हम गलत बैठे हैं या फिर मार्केट में मैं जो सोच रहा हूँ वैसा अगर नहीं हो रहा तो सपोर्ट रेजिस्टेंस वो एग्जैक्टली काम नहीं करते। अदरवाइज मैं जैसा सोच रहा हूँ, अगर मैं ये सोच रहा हूँ कि मार्केट को ऐसे गिर के ऐसे अगर ऊपर जाएगा और अगर जाना है और मुझे पता है कि वो कैसे कैसे करेगा, तो मैं आपको एग्जैक्टली सपोर्ट रेजिस्टेंस लगा के दे सकता हूँ। लेकिन मैं जैसा सोच रहा हूँ कि मान लेते हैं कि हम, मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि ऐसे गिर के ऐसे मार्केट जाना चाहिए, लेकिन मार्केट ऐसे करके ऐसे करके ऐसे आ गया, तो फिर वो सपोर्ट रेजिस्टेंस दोनों ही काम नहीं करें, तो वैसा होता है। तो हमें ये समझना होता है। यहाँ पे भी देखिए मार्केट के अंदर क्या हुआ था, गैप डाउन ओपन हुआ था, ये जो सेलर थे एक्सपायरी का दिन था, जो भी सेलर बैठे थे अच्छा मोमेंटम आने के कारण क्या हो चुके थे, profit बुकिंग करके चले जाते कि एक्सपायरी के दिन है, और थोड़ा बहुत अगर क्वांटिटी रखते तो इतना बड़ा क्वांटिटी उनके पास होता नहीं। उसके बाद हमें गैप डाउन मिल गया, गैप डाउन होने ओपन होने के बाद सेलिंग आ रहा था, जैसे ही सेलिंग आया, मेरा प्लान तो शुरुआत में देखिए आपको समझाया भी था कि अगर थोड़ा बहुत मार्केट जैसे ही ऊपर मिलेगा मैं सेल कर लूंगा, लेकिन एक ही कैंडल में चला गया ऊपर फिर से नीचे आ गया, तो इतना क्विकली मैं पोजीशन बना नहीं पाया। उसके बाद जैसे ही मार्केट गिरा यहाँ की हमने सेल किया और छोटा सा मोमेंटम कैप्चर करके मार्केट में यहाँ से हम निकल गए, तो अच्छा काम हमने यहाँ पे किया। उसके बाद मार्केट के अंदर देखिए अब क्या हो सकता है। अब अगर आप देखो तो मार्केट को हम थोड़ा सा देख लेते हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस तो मैंने identify आपके लिए नहीं किए अभी तक। तो यहाँ पे देखिए मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं अच्छा सेलिंग हुआ है। सेलिंग होने के बाद मार्केट थोड़ा साइडवेज रहने के बाद यहाँ पे ऐसा मोमेंटम करके यहाँ पे हो चुका है। तो अब हमें यहाँ पे देखना होगा, यहाँ पे क्या था, एक सपोर्ट लेवल था। सपोर्ट लेवल के बाद मार्केट के अंदर ऊपर जाता हुआ हमें यहाँ पे नजर आ रहा है। यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न मार्केट ने बनाया। ऐसे ही मैं समझता हूँ, ऐसे कोई अलग नहीं देखता मार्केट के अंदर। तो यहाँ पे देखिए सेलिंग हुआ, सेलिंग होने के बाद ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद यहाँ पे डब्लू पैटर्न बनाया और यहाँ से मार्केट ऊपर गया। ये थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम है, अदरवाइज ये तो बाइंग का था ठीक, लेकिन यहाँ पे मुझे लगता है प्रॉब्लम है, तो सेलिंग ही करना ठीक रहेगा मुझे लगता है। क्यों रहेगा? क्योंकि देखिए यहाँ पे तो अच्छा सेलिंग हुआ है। ये रिट्रेसमेंट चेक कर लेना कितना हो चुका है या नहीं हो चुका, रिट्रेसमेंट देख लेना यहाँ पे। अब इसको थोड़ा सा हटाते हैं, थोड़ा आप भी समझ लो कि ये कैसे एनालिसिस मैं करता हूँ, तो ऐसे ही करता हूँ, ऐसा कोई अलग नहीं है हमारे पास। अब देखिए अपना ये पॉइंट सिक्स वन परसेंट यहाँ तक है, तो अभी तक तो सेल वगैरह किया जा सकता है, लेकिन अगर ज़्यादा ही बढ़ जाएगा ना तो फिर यहाँ पे दो तीन बातें और नोटिस करने के लायक है, क्योंकि मार्केट में देखिए यहाँ से भी कंटिन्यू सेलिंग हुआ है तो काफ़ी बार ऐसा भी रिट्रेसमेंट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद दोबारा से कुछ ट्रेंड हमें देखने को मिले, लेकिन अगर मैं ओवरऑल यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस के आसपास देखूँ तो मुझे लगता है सेल हो जाएगा। बड़ा सेलिंग में भी ना आ पाए, लेकिन ये वाला कैप्चर करने का मौका मिल जाएगा, और अगर ये मिलेगा तो थोड़ा बहुत और मिल जाए, ऐसा लग रहा है। क्यों बोल रहा हूँ मैं ऐसा? क्योंकि सबसे पहले मैं देखना होता है कि ट्रेंड कहीं ना कहीं ज़्यादा नेगेटिव पॉजिटिव तो है नहीं, लेकिन थोड़ा साइडवेज टू पॉजिटिव नेगेटिव चल रहा है। लेकिन यहाँ से सेलिंग अच्छा हुआ है, यहाँ पे अपना फर्स्ट पॉइंट सिक्स वन परसेंट का हमें रिट्रेसमेंट मार्केट के अंदर मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे क्या है कि एसएल वगैरह मिलेंगे। क्यों मिलेंगे? क्योंकि देखिए यहाँ पे रिजेक्शन वगैरह हुआ है, तो क्या होता है, जैसे ही मार्केट बढ़ता है ना तो कोई बाय नहीं कर पाता, लेकिन जैसे ही मार्केट में प्रीमियम कम होते हैं ना, फिर वो क्या करते हैं, धीरे धीरे कॉल वगैरह बना लेते हैं कि चलो क्या पता मार्केट गैप वगैरह ओपन हो जाए, ऐसा सोचकर वो बना लेते हैं। तो अगर कोई बड़ा ही गैप ओपन हो गया फिर तो देखिए अलग बात हो जाएगी। वैसे यहाँ पे डायरेक्ट एसएल वगैरह है नहीं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे भी नहीं थे तो अभी भी नहीं है। लेकिन मार्केट को क्या होता है, अगर मान लेते हैं यहाँ से हज़ार पॉइंट मान लेते गिरना है, तो पहले क्या करेगा, तीन सौ से चार सौ पॉइंट ऊपर भी चला जाएगा, और अगर हज़ार पॉइंट ऊपर भी जाना होता है तभी मार्केट क्या करता है, सौ से दो सौ पॉइंट नीचे आ जाता है। तो ऐसा मार्केट करता रहता है, तो उसका तो हमें ध्यान रखना होगा। अदरवाइज अभी तो लग रहा है कि सेल वगैरह बन जाएगा, और अदरवाइज हम एनालिसिस करेंगे तो हम देख लेंगे, और सपोर्ट रेजिस्टेंस तो तभी देखा जाएगा कैसे लगाने होंगे। सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको क्या करना है, देखना होता है कि मार्केट के अंदर कहाँ पे बायर सेलर बैठे हैं, वहाँ पे थोड़ा टाइम लग जाए मुझे, अदरवाइज लंबा सेशन हो जाएगा। तो ओवरऑल मैं आपको क्या बताना चाहता था कि जो हम काम करते हैं trading में, ऐसा लगता है कि आज छोड़ कर चले जाएँ, कल छोड़ कर चले जाएँ, मेरे साथ ये हो गया। अब देखिए सभी के साथ होता है, लॉस भी होता है, मुझे भी मार्केट काफ़ी परेशान कर देता है, आपको भी परेशान करता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, जो कैपिटल लगता है, तो दूसरे बिजनेस में जो कैपिटल लगता है वहाँ पे आपको कुछ जो नज़र आता है वो कैपिटल आपका कहीं ना कहीं लॉस में जा रहा है। तो आप ये समझ लो कि आपके यहाँ पे मशीन लग रही है, आपके सेटअप मार्केट के अंदर बन रहे हैं। जब वो आपकी मशीन लग जाएगी, जब आपके प्रोडक्ट बनने शुरू हो जाएंगे, जब आपके सेटअप बनने शुरू हो जाएंगे, फिर आपका मार्जिन निकलना शुरू हो जाए। और जिस दिन मार्जिन निकलना शुरू हुआ ना, उस दिन मुझे ही नहीं लगता कि मार्केट में पैसे की कोई कमी है, या फिर आपको कोई दिक्कत होने वाली है, या फिर आपको लगेगा कि कंपटीशन ज़्यादा है, या फिर आपके पास ऐसा लगे कि आपके पास कैपिटल कम है। ठीक है, तो nifty वगैरह भी देख लो, फिर nifty को भी देख लो, थोड़े बहुत स्टॉक्स वगैरह भी देख लो। कौन कौन नहीं देखता, ये देखते हैं सभी, मैं भी देखता हूँ, आप भी देखा करो। तो ऐसे काम करते रहो तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई दिक्कत होगी। मिलते हैं आपको, धन्यवाद।